नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। पिछले करीब डेढ़ साल से दिल्ली सरकार पर ED का शिकंजा इस तरीके से कसा हुआ है कि जिसमें आम आदमी पार्टी और दिल्ली सरकार के तमाम वो मंत्री एक एक कर फंसते चले गए, जिसमें अब kejriwal का नंबर भी आ चुका है। जी हाँ, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, सत्येंद्र जैन, ये तमाम वो नेता हैं जिन पर ED ने कहीं ना कहीं घोटाले का आरोप लगाते हुए इनको जेल की सलाखों तक ले जाने का काम किया। आपको बता दें कि सत्येंद्र जैन जो कि दिल्ली सरकार में मंत्री रह चुके थे, करीब एक साल तक वो जेल में बंद रहे और उन पर मनी लॉन्ड्रिंग के केस लगे। इसके बाद कोरोना वक्त में दिल्ली की शराब नीति मामले में परिवर्तन किए गए और उन परिवर्तनों के दौरान कहीं ना कहीं जो नियम थे वो ऐसे बनाए गए जिसमें निजी शराब कारोबारियों को कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार या दिल्ली के मंत्रियों के द्वारा कुछ फायदा पहुंचाने की बातें सामने आई और इसका नुकसान सबसे ज्यादा हुआ वो हुआ दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया का, क्योंकि दिल्ली का आबकारी मंत्रालय उनके जिम्मेदारी में था। इसके बाद नंबर आता है आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह का। संजय सिंह को करीब तीन महीने पहले ED दस घंटे की पूछताछ के बाद शराब नीति मामले में उनके घर से गिरफ्तार करती है और संजय सिंह के वकील उनकी जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट से लेकर राउज एवेन्यू कोर्ट और उससे लेकर दिल्ली हाई कोर्ट तक के तमाम वो चक्कर काटते नजर आते हैं, तमाम वो कानूनी पेचीदगियां लगाते नजर आते हैं कि किसी तरीके से आम आदमी पार्टी के इन नेताओं को जेल की सलाखों से बाहर निकाला जा सके। लेकिन जिस तरीके से पांच नवंबर दो हज़ार तेईस को ED ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को समन जारी किया और समन में शराब नीति मामले में पूछताछ की बात की गई, लेकिन kejriwal ने कहा कि वह चुनावी कार्यक्रमों में व्यस्त हैं और चुनावी कार्यक्रम समाप्त होने के बाद ED के तमाम सवालों का जवाब देंगे। उसके बाद दोबारा दिल्ली में ED के द्वारा जो दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री हैं arvind kejriwal, उनके खिलाफ समन जारी किया गया है। लेकिन arvind kejriwal ने कहा कि ED ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि मुझे किस आधार पर बुलाना चाहते हैं, क्या मुझे गवाह के तौर पर बुलाना चाहते हैं, क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर बुलाना चाहते हैं, या फिर आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर बुलाना चाहते हैं। इन तमाम जो पहलुओं में कोई वहां पर सच्चाई नहीं दिखी और ये जो नोटिस मुझे भेजा गया है ये एक तरीके से राजनीति से प्रेरित है। तो क्या अब दिल्ली सरकार का जो तीसरा नोटिस मिला है दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को, उसमें arvind kejriwal का पेश ना हो पाना उनके लिए भारी पड़ सकता है? इन तमाम मुद्दों पर बात करेंगे हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन जी के साथ। अमन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
जिस तरीके से देखा जाए कि दो नोटिस मिल चुके हैं Arvind Kejriwal को भी, यदि मनीष सिसोदिया और संजय सिंह की बात छोड़ दी जाए, और तीसरा नोटिस भी कल जारी हुआ है ED की तरफ से, तो क्या आने वाले जो दिन है वो क्या मुख्यमंत्री की कुर्सी पर गिने जा चुके हैं Arvind Kejriwal के?
जी। जी। देखिए, बिल्कुल आपने महत्वपूर्ण टॉपिक उठाया दरअसल, क्योंकि इन सब चीज़ों से Arvind Kejriwal बिल्कुल बेखबर नज़र आते हैं, उनको परवाह नहीं है, कुछ भी आप समन भेजिए, कुछ भी करिए। फिलहाल वो मेडिटेशन के लिए गए हुए हैं और निकल पड़े हैं। तीस तारीख को शायद वो ख़त्म होगा उनका मेडिटेशन का ये पूरा सत्र। उसके बाद हो सकता है कि तीन तारीख को तीसरा जो समन है उसमें वो चले जाएँ, या फिर हो सकता है कि वो ना भी जाएँ। तो अपने आप में जो राजनीतिक पूरा मुद्दा बना हुआ है वो ये बना हुआ है कि आखिर जब Arvind Kejriwal ने, जो सीएम है दिल्ली के, उन्होंने कोई गलती नहीं की है, कोई ऐसा अपराध नहीं किया है, कोई गलत नीति उनकी तरफ से नहीं बनाई गई है, तो आखिर इससे बचने का उनका सबब क्या है?
बिल्कुल।
आखिर क्यों वो बचना चाहते हैं? दरअसल क्या वो जो है चुनावी रोटियां सेकना चाहते हैं? आने वाले तीन चार महीने में लोकसभा चुनाव है, क्या उसके मद्देनजर कहीं ना कहीं दिल्ली और पंजाब पे उनकी नजर है, इसीलिए वो कहीं ना कहीं खुद को लाइमलाइट में लाने के लिए, लोकप्रिय बनाने के लिए ऐसे पैंतरे आजमा रहे हैं कि मैं नहीं जाऊंगा, चाहे ED कितनी बार बुलाए, कम से कम टीवी पे तो मैं दिखूंगा, कम से कम अखबारों में तो आऊंगा, तो सुर्खियां मिलेंगी कि Arvind Kejriwal नोटिस पर नहीं गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और इसके बाद भी अगर जो है ED की के सवालों का जवाब नहीं देते तो ED आखिरकार ये करेगी, जाकर पूछताछ करेगी, और अगर पूछताछ में कुछ गड़बड़ पाई गई तो उनको उठाकर बंद भी कर सकती है।
बिल्कुल।
तो ये कहीं ना कहीं वो चाह रहे हैं कि ऐसा हो ताकि उनको जो एक पॉलिटिकल माइलेज है वो यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ जाए कि भाई देखिए हमारे साथ कितनी ज्यादती हो रही है, कितना हमारे साथ जुल्म हो रहा है, और हमारे दो तीन बड़े नेता पहले ही आपने बंद कर दिया, अब मुख्यमंत्री को आपने बंद कर दिया, चुना हुआ मुख्यमंत्री जो दिल्ली की जनता ने चुना है। तो ये इस तरह की जो कह सकते हैं आरोपों के जरिए कहने के अब राजनीति करने का पूरा प्लान बना चुके हैं, मन बना चुके हैं। और देखिए उनको भी पता है कि इमोशनल इंपैक्ट कितना काम करता है।
बिल्कुल।
आपको याद होगा जब मफलर बांध के वो चप्पल में घूमा करते थे, हालांकि अब तो वो नजर नहीं आते ऐसे, लेकिन वो भी दौर था कि जब वो ऑल्टो में शपथ लेने जाते थे, अब तो ऑल्टो में नहीं चलते।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उनको पता है कि जो जनता है उसको कैसे इमोशनल करना है, कैसे उनको उनकी नब्ज को पकड़ना है। और यही बात है कि लगातार वो जो आम आदमी है, यानी दिल्ली की जो सिक्सटी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो जनता है वो उनके बीच में लोकप्रिय रहना चाहते हैं, बने रहना चाहते हैं। और यही वजह है कि उन्होंने एक सर्वे करवाया कि भाई बताओ कि मुझे जेल चले जाना चाहिए, मुझे पद छोड़ देना चाहिए, मुझे जेल से काम करना चाहिए।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसे इमोशनल कार्ड खेल के कहीं ना कहीं उन्होंने पूरा माहौल बना दिया है। और निगाह उनकी दिनेश जो मुझे लगता है सीधे तौर पर है कि दिल्ली से कम से कम चार पांच सीटें उनको मिलनी चाहिए, पंजाब से उनको कम से कम आठ दस सीटें मिलनी चाहिए, ताकि पंद्रह भी सीटें उनके पास आ जाए तो एक माहौल अपना बना सके।
बिल्कुल, बिल्कुल। अमन जी, जिस तरीके से Arvind Kejriwal ने ED के समन के जवाब में कहा कि वो ना तो उस वक्त आबकारी विभाग के मंत्री थे, और ना ही वो दिल्ली शराब नीति मामले में किसी तरीके से शामिल थे।
जी।
तो आखिरकार फिर ये नोटिस जो है ये राजनीतिक तौर पर प्रेरित है क्या? इस पर बीजेपी कहीं ना कहीं ईडी का इस्तेमाल करके आम आदमी पार्टी के नेताओं को फंसाना चाह रही है?
देखिए, बिल्कुल एक बात तो चलिए बीजेपी की बात अगर छोड़ भी दें, तो फिलहाल अगर एक बात देखें कि देखिए देखिए टीम का जो कप्तान होता है, उसके हाथ में बहुत सारी ज़िम्मेवारी होती है। अगर दिल्ली में कोई अच्छा होता है तो क्या kejriwal उसका क्रेडिट नहीं लेंगे?
बिल्कुल।
आज अगर कोई भी अच्छी योजना दिल्ली में चली है, चाहे वो शिक्षा की बात करें या फिर हम हेल्थ की बात करें या जो मुफ्त बिजली की बात करें, क्या उसमें kejriwal के फोटो नहीं लगते? तो क्रेडिट आप लेते हो, जहां आपके ऊपर कोई आरोप लगता है वहां आप कहते हो मेरे पास पद ही नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा नहीं होता। देखिए, आप मुखिया हो, आप सरकार दिल्ली को चला रहे हो, सरकार आपके इशारे पर चल रही है, आप मुख्यमंत्री हो और आप मुख्यमंत्री होकर ऐसी बात करोगे तो आप और हास्यास्पद और कहीं ना कहीं ब्लैकमेल करते हुए नजर आओगे जनता को, क्योंकि ऐसी बातें करें कहीं ना कहीं आप जो है मामले को अलग डायरेक्शन देने का प्रयास कर रहे हो। और देखिए, मैं ये कहूंगा कि चलिए आप कुछ भी नहीं तो उस समय, लेकिन अगर ईडी आपको बुला रही है, कुछ सवाल करना चाहती है, तो इसमें हर्ज की बात क्या है?
बिल्कुल।
बड़े बड़े हमारे देश के चाहे पीएम रहे हों या तमाम बड़े बड़े पदों पर रहे हों, उनको भी पूछताछ के लिए बुलाया गया। कुछ दिनों पहले राहुल गांधी को बुलाया गया, तमाम और लोगों को बुलाया जाता है। और जाहिर बात है, अगर आपने कोई, मुझे लगता है कोई अपराध नहीं किया तो जबरदस्ती आपको उठाकर जेल के अंदर कोई नहीं डाल देगा। और ये कहीं ना कहीं जो मैं कह रहा हूं आपसे कि ये पॉलिटिकल सारा मामला है, पॉलिटिकल फायदा लेने का एक चाह है, लेकिन साथ में बीजेपी भी कहीं ना कहीं इसमें नजर आती है कि एक के बाद एक आरोप उनके ऊपर लगाती है। हालांकि उनमें कितना दम है, कितनी सच्चाई है, जैसे मनीष सिसोदिया वाला मामला है कि 9-10 महीने ना आप, महीने से आपने उनको जेल के अंदर भर, भर के रखा हुआ है, तो ये भी कहीं ना कहीं बताता है कि क्या आप सिर्फ एक तरफा कार्रवाई कर रहे हैं। 95% के आसपास जो पूरे के पूरे मामले हैं वो सब विपक्षी दलों के ऊपर है, तो क्या सारे विपक्षी ही गड़बड़ कर रहे हैं, सत्ता पक्ष लोग गड़बड़ कुछ नहीं कर रहे हैं?
बिल्कुल।
तो ये कई सारे सवाल हैं। आपने देखा भी होगा कि चुनाव के वक्त में नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे के ऊपर कितना बड़ा आरोप लगता है, कोई खबर नहीं उसके ऊपर नहीं आती, आपको भी शायद याद नहीं होगा या मुझे भी याद नहीं होगा, हमारे लोग भी भूल गए होंगे।
बिल्कुल।
तो ऐसे में जो ये जो चीजें होती है ये बताती हैं कि एक तरफा जो कार्रवाई होती है कहीं ना कहीं ये नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बाकी देखिए जो संवैधानिक संस्थाएं हैं दिनेश, उनका पालन, उनका जो भी आ, उनका जो कह सकते हैं कि उन्होंने नोटिस दिया उसका वाजिब जवाब और तरीके से पेश भी होना चाहिए।
बिल्कुल, और जिस तरीके से यहां पर arvind kejriwal के अलावा जिस तरीके से दिल्ली के दो बड़े नेता आम आदमी पार्टी से संबंध रखने वाले मनीष सिसोदिया और संजय सिंह की जो जमानत याचिका थी उनको खारिज करते हुए कोर्ट ने कहा है कि ईडी के जो सबूत हैं वो पर्याप्त हैं। और ऐसे में संजय सिंह के ऊपर अमन जी बड़ा सवाल ये आता है कि उनके संलिप्तता पर अब कहीं ना कहीं अदालत भी सहमति नजर जो है बनाती नजर आ रही है और कह रही है कि दिल्ली की जो शराब नीति मामले हैं उनमें कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से संजय सिंह संलिप्त थे। तो क्या अब ये मामला और गंभीर होता नजर आ रहा है?
बिल्कुल, और यही बात मैं कह रहा हूँ। देखिए, अगर आपने कोई गलती की है और आपने अगर कोई अपराध किया है तो आप बच नहीं सकते और देखिए कानूनन आपको सजा होनी चाहिए, लेकिन आपने अगर कोई गलती नहीं की है, कोई अपराध नहीं किया, तो आपको ज़बरदस्ती भी कोई सलाखों के पीछे लंबे समय तक नहीं रख सकता। आपने संजय सिंह का जिक्र किया, जाहिर सी बात है कि अब कोर्ट ने भी ये बात मानी है और जिस तरह से उनकी संलिप्तता की बात निकल कर सामने आ रही है, तो जाहिर बात है कि कहते भी हैं कि जहाँ धुआं वहीं उठता है जहां आग लगती है, तो कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो उनके विपक्ष में जा रहा है।
बिल्कुल। आग लगती बिल्कुल।
इसीलिए लगातार जो एजेंसियां हैं वो तथ्य खंगाल रही हैं, सबूत खंगाल रही हैं। और देखिए इस प्रोसेस में टाइम लगता है। आप ये नहीं कह सकते कि हमारे ऊपर जुल्म कर रही है, हमारे ऊपर ये हो रहा है, हमारे ऊपर वो हो रहा है। आप विक्टिम कार्ड बहुत दिनों तक नहीं खेल सकते। जो सबूत है आपको उसका आखिरकार जवाब देना पड़ेगा। और फिलहाल जिस तरह से आम आदमी पार्टी इस समय फंसी हुई दिखाई दे रही है, मुझे लगता है कि kejriwal जो मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उनको जाकर पेश होना चाहिए ED के सामने और सवालों के जवाब देना चाहिए।
बिल्कुल, तमाम उन सवालों के जवाब देना चाहिए जिनको ED पूछना चाहती है, लेकिन यहाँ से स्थिति एक तरीके से यही स्पष्ट होती नजर आ रही है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले आचार संहिता लगेगी और उस आचार संहिता से पहले दिल्ली के तमाम उन दिग्गज नेताओं को यहाँ से कोई भी राहत मिलती नजर नहीं आने वाली है, क्योंकि कोर्ट ने भी अब उनकी संलिप्तता पर अपना रुख स्पष्ट कर दिया है। तो इससे खास कार्यक्रम में इतना ही। अमन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरे कार्यक्रम में जुड़ने के लिए और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।